हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं doctor कार्तिक गुनसेकरन, clinical director of Metromale clinic, पुरुषों के लिए चैनल में आपका स्वागत है। एक सवाल है जो मुझे बार बार पूछा जाता है, वो है शीघ्र पतन यानी प्रीमेच्योर इजैकुलेशन का ट्रीटमेंट क्या है। इस टॉपिक में पहले भी मैंने बात की है। तो इसके लिए हम दवाइयाँ दे सकते हैं, कुछ मेडिटेशन टेक्निक्स हैं और कुछ एक्सरसाइजेस भी हैं, और एक बहुत ही महत्वपूर्ण एक्सरसाइज है जिसके बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो शीघ्र पतन यानी Premature Ejaculation में सुधार लाने के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण एक्सरसाइज है स्टार्ट स्टॉप स्क्वीज टेक्निक, जो इसका मेडिकल टर्म है। इस एक्सरसाइज को करते समय आपका मकसद ये होगा कि आपकी हार्डनेस एक्सटेंड हो जाए और आपका वीर्यस्खलन जल्दी ना हो। तो अब आपको हस्तमैथुन करना शुरू करना होगा और हस्तमैथुन करते समय आपको पता होगा कि इस पॉइंट के बाद आपका वीर्यस्खलन होने वाला है। तो उस समय आपको ये करना है, जैसे मान लीजिए ये पुरुष का लिंग है तो यहाँ दो सिलेंडर जैसा होता है, इसको कहते हैं कॉर्पस कैवर्नोसम। इन सिलेंडर के कारण ही आपका ब्लड फ्लो होता है और आपकी हार्डनेस बढ़ती है। मान लीजिए कि आप कोई पॉर्न वीडियो देखकर मैस्टरबेट कर रहे हैं और आपकी पीनिस की पूरी तरह से हार्डनेस हो गई है। अब आप अपने अंगूठे और तर्जानी यानी इंडेक्स फिंगर का इस्तेमाल करेंगे और अपनी पीनिस की टिप यानी ऊपरी हिस्से को दोनों उंगलियों के बीच में रखकर स्क्वीज करेंगे और ऐसा करने पर यहाँ का ब्लड फ्लो धीमा हो जाता है और आपकी पीनिस की हार्डनेस वापस कम हो जाती है। थोड़ा रुकने के बाद आप वापस हस्तमैथुन शुरू करेंगे और यहाँ का ब्लड फ्लो बढ़ने लगेगा और आपकी पीनिस दोबारा हार्ड होने लगेगी। तो इस मेथड के ज़रिए हमने एक प्रोसेस शुरू किया है और स्क्वीज़ करने पर आपकी हार्डनेस कम हो जाती है। थोड़ा रुकने के बाद दोबारा शुरू करने पर आपकी हार्डनेस दोबारा आ जाती है। तो इस एक्सरसाइज के ज़रिए हम अपने माइंड को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। अभी आपके दिमाग और लिंग के बीच में कोई कनेक्शन नहीं है, इसलिए वीर्यस्खलन बिना कंट्रोल हो जाता है। तो अगर आप इसे बार बार करते हैं यानी स्टॉप और स्क्वीज, तो पीनिस की हार्डनेस कम हो जाती है और दोबारा स्टार्ट करने पर हार्डनेस वापस आ जाती है। मगर आपको इस बात को समझना होगा कि औरत के साथ इंटरकोर्स करते समय उनका वेजाइना वेट होता है और अगर आप सूखे हाथ मैस्टरबेट करते हैं तो आपका हाथ ड्राई होगा। तो वेजाइना की वेटनेस को सिमुलेट करने के लिए आप हस्तमैथुन करते समय सोप का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस एक्सरसाइज के जरिए हम कंट्रोल लाने की बात कर रहे थे। कंट्रोल का मतलब है अगर आप पाँच मिनट मैस्टरबेट करते हैं तो उस पाँच मिनट में कितनी बार स्टॉप करते हैं और इस स्टॉप की टाइमिंग बढ़ानी है with least number of stops. उदाहरण के लिए अगर आप पाँच मिनट के मैस्टरबेशन में दस बार स्टॉप करते हैं।
क्योंकि उस पॉइंट के बाद आपका वीर्यस्खलन होने वाला होता है। तो प्रैक्टिस के ज़रिए अगर आप 10 स्टॉप के बजाय सिर्फ 5 बार स्टॉप करेंगे तो उसको एक अच्छी इंप्रूवमेंट मानी जाएगी। अगली बार मैस्टरबेट करते समय आप ऑयल या सोप का इस्तेमाल करेंगे। हार्डनेस आने पर लिंग के टिप को 30 सेकंड तक स्क्वीज करेंगे और हार्डनेस कम हो जाएगी। थोड़ा वेट करने के बाद दोबारा मैस्टरबेशन शुरू करेंगे। तो यह स्टार्ट, स्क्वीज, स्टॉप और दोबारा स्टार्ट करने वाली टेक्निक बहुत ही लाभदायक एक्सरसाइज है। और आपको ये समझना है कि ये एक्सरसाइज जिम की एक्सरसाइज की तरह ही है। जब आप जिम में बाइसेप की एक्सरसाइज करते हो तो बाइसेप तभी बढ़ता है जब आप रेगुलरली करोगे, और अगर आप एक महीने जिम नहीं करोगे तो बाइसेप ढीली पड़ जाएगी, है ना। तो इस एक्सरसाइज का फंडा भी कुछ ऐसा ही है, आपको इसे रेगुलरली करना पड़ेगा। दिन में एक बार तो जरूर करें और ये रेगुलरिटी एक साल तक मेंटेन करें, तब थोड़ी इंप्रूवमेंट दिखेगी। उसके बाद आप रेगुलर इंटरवल्स में भी कर सकते हैं और अच्छी इंप्रूवमेंट दिखनी शुरू हो जाएगी। ठीक है, तो हड़बड़ाइए मत, जल्दबाजी मत कीजिए, सब्र से काम लीजिए। और अगर आप अपने आप पर विश्वास रखते हैं तो ऐसे छोटे-छोटे एक्सरसाइजेस के जरिए हम शीघ्र पतन की समस्या को जल्द ही ठीक कर सकते हैं। अगर आपको शीघ्र पतन की समस्या है तो इस एक्सरसाइज को जरूर करें। अगर आपके मन में और कोई सवाल है तो बेझिझक पूछें, हम उसका उत्तर इस यूट्यूब चैनल के जरिए जरूर देंगे। धन्यवाद। मैं डॉक्टर कार्तिक गुनसेकरन, पुरुषों के लिए चैनल Metromale Clinic.